हमारे साथ डिबेट में आ गए। भाई वीरेंद्र जी, इन दिनों देख रहे हैं कि बीजेपी में बड़ी व्यापक तैयारी चल रही है, सब कुछ। आ, सुनील बंसल का भी आगमन हुआ, वो भी अपनी तैयारियों में लग गए, उनको भी कुछ जिम्मा दिया गया है। ये लोग जब तैयारी जितनी कर रहे हैं, विपक्ष की इनकी तैयारियों के मुकाबले कहाँ खड़ा है?
देखिए, विपक्ष में तो अगर कोई है तो खाली SamajwadiParty है, बाकी तो कांग्रेस और बसपा के पास ज़्यादा सीटें हैं नहीं।
अरे ऐसा बोल दिया अभी पांडे जी लाठी लेके खड़े हो जाएंगे।
कांग्रेस का फोकस तो खाली रायबरेली और अमेठी से ज़्यादा क्या होगा अगर वहाँ वो एक तो हार ही गए थे।
हैं?
बसपा के पास दस सांसद जरूर हैं, लेकिन वो गठबंधन में आए थे। देखिए, विपक्ष फड़फड़ा इसलिए रहा है, आपस में ये लड़ने में फड़फड़ा रहे हैं। इनकी लड़ाई बीजेपी से नहीं, एक दूसरे से ज़्यादा है। जैसे अभी आपने दिल्ली में देखा कि एमसीडी में बीजेपी जीत जाए जीत जाए, लेकिन आम आदमी पार्टी ने जीतने पाए, कांग्रेस इसको लेके लड़ती रही। वैसे उत्तर प्रदेश में है कि ये राष्ट्रीय पार्टी है और सीट जीतते हैं अस्सी में एक, और इनको गठबंधन करने में शर्म आती है। हम सबसे बड़े हैं, हमारी शर्त पे करो। मायावती ने कहा कि हम अकेले लड़ेंगे, तो वह क्या क्या अखिलेश है तो बचे जो बीजेपी से लड़ेंगे, उनके पास सौ से ज़्यादा विधायक हैं, उनके पास एक वोट बैंक है, उनका एक संगठन है। बाकी बीजेपी का तो सबसे बड़ा संगठन है। बीजेपी के पास नेता है भाई केशव मौर्य ने कहा कि हम अस्सी में अस्सी जीतने की ओर जा रहे हैं, तो ये उनका कॉन्फिडेंस है, उनके पास जन समर्थन है। अच्छा, जितना बीजेपी के सांसद जीते थे उसमें तो उन्हीं के इलाके में करीब पचास परसेंट जनता होगी, उनको पहचानती नहीं होगी। सांसद तो मोदी, अमित शाह, योगी के नाम पे जीत रहे ना। वो राशन वाली व्यवस्था, वो किसान सम्मान निधि, वो सब ताकत है बीजेपी की, लाभार्थी उनकी ताकत है। और ये गाना गा रहे हैं रामचरितमानस और मुख्तार, अतीक, बुलडोजर। जनता इसको कहाँ सुन रही है? वो तो कह रही भाई एक आदमी दे रहा है मुफ्त राशन के आगे और पैसे के आगे सब फेल है। चाहे रेल बेचो, चाहे भेल, चाहे अर्थव्यवस्था टकराए, चाहे जनता का हमको पेट भर रहा है, हमारे पास आ रहा है। विपक्ष वाले चिल्लाते रहते हैं। अभी दो हज़ार चौबीस में ये चल रहा है बुलडोजर, अतीक और ये सब, और राम मंदिर को भी समर्पित कर देगी बीजेपी और वोट ले लेगी, हिंदू जगा देगी, तैयारी चल रही है। तो ये वोट का ध्रुवीकरण तो देखिए होना है, और बीजेपी ने इसके लिए अपनी तैयारी पहले से कर ली। और ये सब जो लड़ रहे हैं अलग अलग, ये ये खाली वोट कटवा की स्थिति में रहेंगे, इनके पास ज़्यादा कोई ताकत नहीं है।
अभी हारी हुई सीटों की बात चल रही है कि बंसल जी गए थे, उनको वापस लाया गया, वो एक साल से इनकी तैयारी चल रही है। अब सुनील बंसल को लोग जानते हैं, वो यूपी में चाणक्य की तरह रहे, बीजेपी की ताकत और बढ़ी है। क्या लोग ये नहीं जानते कि देश उस दौर में है जब बयासी करोड़ लोग राशन को ज्यादा महत्व दे रहे हैं और पाँच सौ रुपया को, महंगाई, उज्ज्वला योजना, सिलेंडर, उसको उन्होंने नकार दिया है। जब बेरोजगारी की बात आती है, जब लोगों के सामने महंगाई की बात आती है, पढ़ाई लिखाई की बात आती है, चुनाव में वो सब बातें खत्म हो जाती हैं हिंदू मुस्लिम के आगे। ये बात लोग जानते हैं। जनता इन मुद्दों को ज्यादा तवज्जो नहीं दे रही, ना उनकी परवाह करती है। यही मोदी और योगी और अमित शाह की ताकत है। जिस पार्टी को लोग सवर्णों की, मोदी और शाह की जोड़ी ने उसको ओबीसी और दलितों की पार्टी बनाने की ओर बढ़ा दिया है। बीजेपी में तो अब सवर्ण हाशिए पे है, सवर्ण के कोई पुछत्तर नहीं न जो ठाकुर पंडित बनिया बहुत अपनी पार्टी इनको गिनते फिरते थे। अभी इस देश की जनता के मनोविज्ञान को बीजेपी ने समझ रखा है और मोदी और अमित शाह इस मनोविज्ञान के हिसाब से वो आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
उनको अभी तक तो देखिए, किसानों ने आंदोलन किया, कर्मचारी नाराज है, युवा बेरोजगार है, तब वो वोट दे रहे हैं सब, बीजेपी जीत रही है। मनोविज्ञान है तो है, और है क्या? हिंदू मुस्लिम का मनोविज्ञान भी कह लीजिए आप उसको, उसमें कौन बड़ी बात है। विपक्ष में एकता नहीं रहेगी। मायावती तो 2019 में एक बार जीरो पाई ही थी। दुबे जी जो कह रहे हैं वो तो उनको मिल चुका है, उसका अनुभव है उनके पास। और कांग्रेस के पास एक सीट है। जानते हैं आप, मध्य प्रदेश में बीजेपी गांव-गांव में कथा कराए रही है। सारे बाबा 2024 तक बुक हो गए, कथा करत है। यह एक उनका फंडा है।
नहीं, कथा इस समय बड़ी पॉपुलर है। जैसे पहले दुर्गा पूजा, फिर गणेश पूजा, आजकल कथा बड़ी चलन में है।
तो ये सब
कथा के जरिए बातें कम्युनिकेट की जा रही हैं।
ब्रजेश जी, कथा और वो मुख्तार अंसारी का खुली गाड़ी में घूमना, कृष्णानंद राय की हत्या होना, तमाम सारी ऐसी चीजें हैं जो बीजेपी लोगों को बताती है, डराती है, देखो अगर गए तो फिर ये आ जाएंगे। अभी राम मंदिर का भी वो इशू लेके आएंगे। तो ये बड़ी सारी चीजें हैं इस प्रदेश में। और ये चुनाव विपक्ष के लिए बड़ा कठिन है 2024 का, क्योंकि ना उनके पास कोई सहारा है ना कोई हथकंडा। केंद्र में और यूपी में दोनों जगह बीजेपी बैठी है, उसके पास संगठन है, सत्ता है, ताकत है, संसाधन है। कैसे ये लोग जीतेंगे, क्या लड़ेंगे, भगवान जाने, रिजल्ट सब बताएगा।
जी।
बहरहाल ये टीवी पे बैठ के कह रहे हैं जो उनके लिए है कि इस प्रदेश के अंदाज गजब देखे हैं यारों, और गूंगों से कहा जाता है बहरों को पुकारो। जिस प्रदेश और देश में आखिरी में चुनाव हिंदू मुस्लिम पर जाएगा, वहां पर हरबंस राय जी की एक कविता मैं भी बताऊं आपको
हम्म, हम्म।
कि नफरतों का असर देखो, जानवरों का बंटवारा हो गया, गाय हिंदू हो गई, बकरा मुसलमान हो गया। मंदिरों में हिंदू देखे, मस्जिदों में मुसलमान, शाम को जब मैं खाने गया तब दिखे इंसान।
बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, बहुत बड़ी बात आपने कह दी, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।